कैसी लगी पिछली वीडियो एनिमेशन के थ्रू इंडस्ट्री पढ़ने में? क्या आपने कभी एक्सपेक्ट किया था class 11th में भी आप एनिमेशन के through this is Ishita Khare and today we will going to study commerce with animation.
Hi पढ़ेंगे।
तो जैसे कि आप सबको अब पता ही है कि हम ये वीडियो कंटिन्यू करने वाले हैं एनिमेशन के थ्रू, और इस बार भी आपको बिट्टू ही ये कहानी सुनाने वाला है। और ये कहानी जो हम commerce की पढ़ने वाले हैं या commerce की सुनने वाले हैं, ये और इंटरेस्टिंग है, तो कंटिन्यू करिएगा। चलिए चलते हैं, स्टोरी सुनते हैं।
ये कहानी उस गांव की है जिस गांव में इंडस्ट्री की फैमिली रहती थी। उसी गांव में एक और फैमिली रहा करती थी। उस फैमिली के मुखिया थे commerce. उनके केवल दो ही बेटे थे। बड़े बेटे का नाम Trade तो छोटे का Aid to Trade. इनके बड़े बेटे Trade की बहुत दुखद कहानी है। इसकी दो पत्नियां थीं। इसकी पहली पत्नी यानी एक्स वाइफ जो इंडिया के पोर्ट के रास्ते दुबई में जाकर सेटल हो गई। तो बेचारा Trade अब बहुत अकेला रहा करता था। तो सभी ने कहा इसकी शादी करा दो। तो सबकी सलाह मशवरा के बाद कुछ दिनों के बाद इसकी शादी करा दी गई। अब इसकी यह पत्नी यहाँ ही रहती है, मतलब इंडिया में ही रहती है। तो ये थी Trade की कहानी। तो चलिए अब चलते हैं Aid to Trade की कहानी सुनते हैं। आपको याद है जैसा मैंने आपको बताया था, इस गांव के सिर्फ दो ही परिवार सबसे संपन्न परिवारों में से एक है। तो अब बस इन दो परिवारों के बीच रिश्ता जुड़ना ही बाकी था। तो हमारे बेटे Aid to Trade के लिए हमारी बिटिया टर्शरी के रिश्ता आया। तो अब किस बात की देरी थी, दोनों की शादी हो गई और Aid to Trade अपनी पत्नी टर्शरी के काम में मदद करने लगा, मतलब सर्विसेज का काम। तो ये थी हमारे गांव की कहानी, ये दो संपन्न परिवारों की कहानी। अब आपके लिए एक प्रश्न है, आपको ऐसे थोड़ी ना जाने देंगे। तो प्रश्न ये है कि इस गांव का नाम क्या है? आप जरूर बताएंगे, मुझे उम्मीद है आपको सही उत्तर पता है।
तो कैसी थी स्टोरी, अच्छी लगी? आप बताइए, कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कीजिएगा कि Trade की ज़्यादा अच्छी लगी कि Aid to Trade की स्टोरी ज़्यादा अच्छी लगी। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं इसका एक्सप्लेनेशन में। एक्सप्लेनेशन भी तो ज़रूरी है, तो चलिए हम लोग कनेक्ट करते करते आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं commerce. Commerce की मीनिंग क्या है? फर्स्टली commerce मीनिंग क्या है? Commerce सिंपली ये बताता है कि ये जो मैन्युफैक्चरर है और कंज्यूमर के बीच का एक लिंक बनाता है।
मतलब दोनों कंज्यूमर और मैन्युफैक्चरर एक दूसरे जानते ही नहीं है, तो उनको कैसे पहचाना जाए या उनके बीच में लिंक कैसे बनाया जाए, तो वो Commerce प्रोवाइड कराता है। जैसे अगर आपने कोई सामान, देखिए इंडस्ट्री में हमने क्या पढ़ा था, इंडस्ट्री में वो सामान बन गया, मैन्युफैक्चरर ने सामान बना दिया, लेकिन क्या सिर्फ मैन्युफैक्चरर सामान बनाने का उसका काम है? अगर वो सिर्फ बना बना के रखे रहेगा तो क्या कंज्यूमर उनके पास आएगा कि आपने सामान बना लिया तो मैं ले लूँ? ऐसा तो नहीं होता ना, क्योंकि वो क्या है, वो मैन्युफैक्चरर ने सामान बनाया है, लेकिन वो अल्टीमेट कंज्यूमर तक भी पहुंचना भी तो यही तो मेन मोटिव है हमारा कि वो मेन कंज्यूमर तक पहुंच सके। अगर वो कंज्यूमर तक पहुंच ही नहीं पा रहा है तो बनाने का क्या मतलब। तो सेम मीनिंग यही है कि कंज्यूमर आपको क्या हेल्प करता है, वो जो मैन्युफैक्चरर जो घर में सामान बना रहा है, फैक्ट्री में सामान बना रहा है, जो इंडस्ट्री में हमने सामान बना लिया है, वो सामान को कंज्यूमर तक पहुंचाने का काम कौन करता है? Commerce. तो ये हुआ Commerce की मीनिंग। अब हम लोगों ने पढ़ा था Commerce के उसके दो बेटे थे, Trade और Aid to Trade. अभी Trade और Aid to Trade की मीनिंग देख लेते हैं। तो पहले हम लोग चलते हैं, पहले Trade की तो मीनिंग समझ लें। Trade क्या है? देखिए Trade सिंपली वही मीनिंग है कि जो भी सामान बन चुका है वो Trade के थ्रू, Trade के थ्रू कोई भी Trade हो सकते हैं, ये सारे टाइप्स हम लोग पढ़ने वाले हैं, वो सारे Trade की हेल्प के थ्रू हम कंज्यूमर तक पहुंच जाएं और वहां तक सामान पहुंचाकर बेच दें। तो ये हुआ Trade का काम। यही Commerce का भी काम था, लेकिन यहाँ पर किसकी हेल्प ले रहे हैं हम लोग? Trade की हेल्प ले रहे हैं। तो हम लोगों ने Trade के टू पार्ट्स पढ़े, एक तो External Trade और एक Internal Trade. अभी External Trade का हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। स्टोरी से पहले कनेक्ट करते हैं। स्टोरी में क्या कहा गया था, उसके दो वाइ-, दो वाइफ हैं, जो एक्स वाइफ है वो इंडिया के पोर्ट के थ्रू दुबई में जाकर सेटल हो गई। फिर से रिपीट कर रहे हैं, उसकी एक्स वाइफ इंडिया के पोर्ट के थ्रू दुबई में जाकर सेटल हो गई। अब यहाँ से एक्स वाइफ की हम लोग स्टोरी सुन रहे हैं, जो एक्स वाइफ मतलब External Trade की स्टोरी सुन रहे हैं। तो एक्स मतलब Export, इंडिया मतलब Import, पोर्ट मतलब Enterport, ये सारे इसके टाइप्स हैं। अब हम लोग एक एक करके समझते हैं। External Trade मतलब वो सारे Trade जो कि एक जियोग्राफिकल रीजन के बाहर जा कर के Trade करना, ठीक है। एक जियोग्राफिकल रीजन मतलब इंडिया को छोड़कर बाहर जाकर के Trade करना। इसमें दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज भी इन्वॉल्व हो सकती हैं। जैसे हम लोग बात कर रहे हैं, फर्स्ट आपका है Export. Export मतलब कोई भी सामान यहाँ से बनने के बाद बाहर Export होना। सामान जा रहा है, सेलिंग ऑफ गुड्स बाहर जा रही है, आ क्या रहा है, कैश आ रहा है, ठीक है, मनी आ रहा है। तो यहाँ से सामान जाना Export कहलाता है। एक एग्जाम्पल देते हैं, जैसे टीन है, तो टीन जो है वो आपका सामान बाहर की तरफ जा रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं Import. Import मतलब हो गया कौन सा सामान हमारे यहाँ आ रहा है। Import मतलब हम मंगाना, हमें मंगाना है, ठीक है, कोई चीज़ हमारे हमने मंगाई है। जैसे बहुत से ऐसी चीज़ें, गोल्ड है, ये हम लोग Import करते हैं, ठीक है, लेकिन उसके बदले हम लोग करेंसी बाहर भेजते हैं। अब आपको ये कमेंट बॉक्स में रिप्लाई देना है कि इंडिया के लिए Export अच्छा है कि Import ज़्यादा अच्छा है, तो इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कीजिएगा। इकोनॉमिक्स में हम लोगों ने ये पढ़ा भी है Export और Import के बारे में, और आपको इसके बारे में ज़्यादा अच्छे से पता होगा, तो आप लोग रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा।
नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं पोर्ट। पोर्ट जो है, पोर्ट का हम लोग ने Enterport पढ़ा था। Enterport का मतलब क्या है? देखिए जनरली हम लोगों ने ये वर्ड कभी सुना नहीं है। Enterport मतलब क्या होता है? कोई ऐसा सामान जो कि हमने Import किया, इंडिया में Import किया और उसको हमने कहीं और सेल आउट कर दिया। एक एग्जाम्पल के लिए सपोज कोई एक मोबाइल फ़ोन है जो हमने यूएसए से ऑर्डर किया इंडिया में और हमने नहीं कंज्यूम किया, वो कंज्यूम कौन कर रहा है? श्रीलंका के कोई कस्टमर के थ्रू। तो हम एक मीडिएटर बने हैं, हमने Import किया फिर Export किया दूसरी कंट्री में। ना ये Import है ना ये Export है, ये है Enterport, क्योंकि यहाँ पर हम मीडिएटर बने हैं। तो आई होप Export, Import और Enterport में अब कोई डाउट नहीं होगा। तो जल्दी से चलते हैं अब हम लोग Internal Trade, जो उसकी एक और वाइफ थी जो इंडिया में रहती थी। इंडिया मतलब Internal Trade. Internal trade मतलब within a boundary of a country, country के अंदर ही अंदर हमने सामान को Trade के थ्रू फैलाना। मतलब इसमें आप लोग कैसे कह सकते हैं, इसके टू टाइप्स हैं। इसमें एक होलसेलर और एक रिटेलर, मतलब डोमेस्टिक मार्केट आप कह सकते हैं, ठीक है। इसको हम लोग होम Trade भी कहते हैं, Internal Trade को होम Trade भी कहते हैं, इनलैंड Trade भी कहते हैं, ये सब एक ही नाम है, ठीक है। अब इसके टू टाइप्स हमने पढ़े, एक होलसेलर और एक रिटेलर। होलसेलर के बारे में हमें पता है ये क्या करता है, मैन्युफैक्चरर और कंज्यूमर के बीच का एक लिंक है। ये काम क्या करता है, दोनों के बीच में लिंकिंग प्रोवाइड कराता है। मैन्युफैक्चरर बहुत सारा सामान बनाता है, तो क्या वो बहुत सारा सामान रिटेलर खरीदता है? नहीं खरीदता, क्योंकि उसको हर वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट से थोड़े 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 सामान चाहिए। लेकिन वो एक साथ पूरा लॉट टू लॉट साड़ियाँ नहीं खरीद के लेके आएगा। वो काम कौन करता है? होलसेलर। होलसेलर सारा सामान लेके आ जाता है और उसके बाद रिटेलर उसमें से कुछ स्मॉल क्वांटिटी में परचेज करता है। तो होलसेलर का काम क्या है? Linking between the manufacturer and retailer, और ये आपके लार्ज क्वांटिटी से डील करता है। तो ये हुआ होलसेलर। नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं रिटेलर। रिटेलर लिंक किसके बीच में करता है? होलसेलर और कंज्यूमर के बीच में। तो ये हुआ रिटेलर। रिटेलर स्मॉल क्वांटिटी से डील करता है और ये डायरेक्ट कस्टमर तक पहुंचता है और उनके नीड्स को फुलफिल करता है। तो आई होप अब हम लोगों को इनलैंड Trade और या Internal Trade और External Trade में कोई डाउट नहीं होगा। तो अब हम लोग चलते हैं दूसरे बेटे की Aid to Trade की स्टोरी सुनते हैं। अभी Aid to Trade जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, Aid to Trade का मतलब हम लोगों ने स्टोरी में क्या कनेक्ट किया था कि Aid to Trade और सर्विसेज की शादी हो जाती है। शादी होने का मतलब क्या है सुनिएगा, दोनों के जो पॉइंट्स है, दोनों के जो अ, अंदर जो हम लोग टाइप्स पढ़ने वाले हैं वो पूरे सेम है। हम लोगों ने सर्विसेज में क्या-क्या पढ़ा था? Banking services, insurance services, warehousing services, advertising services, ये सारी सर्विसेज जो है ना, ये सारी सर्विसेज टर्शरी में था। सेम सर्विसेज जो है वो Aid to Trade में है। अभी Aid to Trade का मतलब क्या है? सर्विसेज का तो मतलब पता था, लेकिन Aid to Trade का मतलब क्या है? देखो, एड मतलब होता है फर्स्ट एड, सुना आपने कभी? हेल्प करना, ठीक है। तो सिमिलरली यहाँ पर Trade को कौन हेल्प कर रहा है? Aid to trade. Trade को स्मूथली रन करने के लिए भी तो कुछ चीज़ें चाहिए, तो उसके लिए आपका क्या है? Aid to trade.
तो अब मीनिंग क्लियर हो गई कि Aid to Trade क्या है। Aid to Trade आपकी हेल्प करता है Trade को रन करने के लिए, स्मूथली Trade रन हो सके। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। टाइप्स में हम लोगों ने देखा कि पहले transportation services, banking services, advertising services, ये सारी सर्विसेज है जो कि आपकी हेल्प करता है उस Trade को अच्छे से रन करने के लिए। जैसे बैंकिंग सर्विसेज आपको फाइनेंस प्रोवाइड कराता है, एडवर्टाइजिंग सर्विसेज इंफॉर्मेशन देता है कि आपने वो सामान बना लिया है, और आपका वेयर हाउसिंग सर्विसेज सामान को स्टोर भी तो करना है, तो ये सारी सर्विसेज हैं। तो I hope ये सब क्लियर है। अब हम लोग बढ़ते हैं एक और important last one जो कि हम लोग पढ़ने वाले हैं, Functions of commerce.
This is the topic.
Commerce फिर हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं Function of commerce पढ़ते हैं। Function of commerce का मतलब क्या है कि ये कुछ ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड कराता है, तो वो कौन-कौन सी हैं चीज़ें। देखिए इसको हम लोग एक लिंक के थ्रू पढ़ेंगे। टोटल सिक्स पॉइंट हैं, तो ये सिक्स पॉइंट हम लोग लिंक कैसे करने वाले हैं तो ये पढ़ लेते हैं। एक निमोनिक है, उसको समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए इस स्टोरी के हिसाब से Commerce कौन है, Commerce उनके पिताजी है, Trade और Aid to Trade का। अभी Aid to Trade की शादी होने वाली थी सर्विसेज से, उससे पहले की स्टोरी है, ठीक है। सीन में आ जाइए और अब हम लोग चलते हैं, समझते हैं। Commerce जो उनके पिताजी हैं, he kept the list of रिश्ता फॉर Aid to Trade. अभी मीनिंग समझिएगा फिर से ना, commerce kept the list of रिश्ता फॉर Aid to Trade. अब इसका मतलब क्या है, फिर से मीनिंग समझ लेते हैं। मीनिंग का क्या मतलब है, यहाँ हम लोग को सिर्फ और सिर्फ केप्ट पे ध्यान देना है, के ई पी टी और उसके बाद रिश्ता का आर। अब हम लोगों को इसको बाकी सब कुछ भूल जाना है, वो हमने सिर्फ लिंक करने के लिए दिया था ताकि आप स्टोरी से ही लिंक कर सको। अब हम लोगों को कुछ याद नहीं रखना है, सिर्फ के E P T R for रिश्ता। इसका मतलब क्या है, K for knowledge, E for exchange, P से दो मीनिंग है, एक है person and place, T for time और आर फॉर risk. अब वन बाय वन हम लोग कवर करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है आपका commerce remove the hindrances of knowledge. मतलब ये knowledge के गैप को ख़त्म करता है। कैसे ख़त्म करता है? जैसे अगर कोई मैन्युफैक्चरर ने सामान बना के रखा है और उस सामान को उसने बना के रख दिया है, लेकिन अगर उसके ल-, लोगों को पता ही नहीं रहेगा, कंज्यूमर को पता ही नहीं रहेगा, तो क्या वो उसके शॉप में आकर के सामान खरीदेंगे? कभी नहीं। एक एग्जाम्पल, रियल लाइफ एग्जाम्पल देते हैं। हम जिस सिटी में रहते हैं, अभी रिसेंट में ही गरबा क्लासेस हुई थी, तो गरबा क्लासेस के लिए ये कोई हमेशा का होने वाली तो प्रोग्राम है नहीं, तो यहाँ पर गरबा क्लासेस प्रॉपर ऑर्गेनाइज की जाती है। तो उसके लिए आपको इन्फॉर्मेशन दी गई, क्या क्लासेस हो जाती लोगों को पता ही नहीं रहता, लेकिन उसके लिए इन्फॉर्मेशन कैसे दी जाती है कि यहाँ गरबा क्लासेस होने वाली हैं, इतने से इतने बजे होने वाली है, ये इसका रजिस्ट्रेशन चार्जेस है और यहाँ होने वाली इस प्लेस में बता दिए। तो ये सब क्या चीज़ें हैं, ये सब आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये इंफॉर्मेशन जाए। तो आई होप अब हम लोगों को समझ में आ गया कि ये knowledge के गैप को कैसे कम करती है। नेक्स्ट हमारा सेकंड है ई फॉर exchange. तो commerce help in removing the hindrances of exchange. Exchange का मतलब क्या है? जैसे एक कंज्यूमर है, कंज्यूमर तक जो मैन्युफैक्चरर ने सामान पहुंचाना है उसके बदले में उसको कुछ पैसे भी तो चाहिए, लेकिन कस्टमर का हमेशा से एक ही बात रहती है कि वो कस्टमर जो है वो सामान लेना चाहता है उधार में, क्रेडिट में। वो बोलते हैं कि हम आज सामान ले जा रहे हैं, कल भैया पैसे दे देंगे। तो ये क्या बता रहा है? तो क्या मैन्युफैक्चरर तब तक बैठा रहेगा क्योंकि उसके पास पैसे नहीं आए हैं? इसीलिए इस सारे गैप को ख़त्म करने के लिए बैंकिंग सर्विसेज बनाई गई हैं, जो कि अगर कस्टमर पेमेंट करने में लेट करता है तब तक के लिए आप लोन ले लीजिए, लोन लेकर के आप अपना मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करते रहिए। अगर आप उनके भरोसे बैठे रहेंगे तब तो आप बाद में ही प्रोडक्शन करेंगे। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि exchange को इफ़िशिएंट करता है, मतलब ये पैसे बाद में देगा लेकिन इसका काम नहीं रुकेगा, ये अपना काम कंटिन्यू चलता रहेगा। ये सारी फैसिलिटी कौन प्रोवाइड करा रहा है? बैंकिंग। तो ये हमारे जो exchange के बीच में जो गैप था उस गैप को कम कौन कर रहा है? Commerce का ही एक टाइप है बैंकिंग सर्विसेज। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं पी फॉर person और पी फॉर Place. पहले हम लोग पढ़ते हैं person. तो commerce help in removing the hindrances of person. Person मतलब person कौन कौन इन्वॉल्व है? कंज्यूमर इन्वॉल्व है, एक मैन्युफैक्चरर इन्वॉल्व है। तो कंज्यूमर से मैन्युफैक्चरर के बीच में जो भी गैप है, तो जैसे कि इसका एक एग्जांपल ले सकते हैं, एक कस्टमर है और प्रोड्यूसर है, दोनों का कभी कोई लिंक रहता है? दोनों एक दूसरे को क्या जानते हैं? आप रिलायंस को जानते हैं? नहीं जानते। तो दो अलग अलग person है, दो अलग अलग आइडेंटिटी है, लेकिन उन दोनों को कनेक्ट कौन करा रहा है? Commerce कनेक्ट करा रहा है Trade के थ्रू। वो वहाँ सामान बना रहा है, ये उससे सेल कर ले रहा है, ये उसको सेल कर रहा है, ये उससे खरीद रहा है। तो दोनों के बीच में कोई लिंकिंग तो नहीं है, लेकिन Trade उस काम को इफिशिएंट बना रहा है। तो I hope ये रिमूव मतलब रिमूव कर दे रहा है दो person के बीच के गैप को, एक प्रोड्यूसर और कंज्यूमर के बीच के गैप को ख़त्म कौन कर रहा है? Commerce. तो ये हो गया हमारे थ्री पॉइंट्स, के ई पी। पी से एक पोर्शन person हुआ, एक पी से Place बचा है, उसको करते हैं। Commerce remove the hindrances of place. Place मतलब लोग बहुत दूर दूर है, जैसे प्रोड्यूसर है वो सूरत में बैठा है, साड़ी बना रहा है, लेकिन उसकी डिमांड जो है वो तेलंगाना में भी है, मेघालय में भी है, ये जो बहुत एकदम रेयरेस्ट प्लेसेस हैं वहाँ पर भी इसकी डिमांड है। तो वो जो साड़ियाँ हैं वो क्या वहाँ तक पहुँच नहीं सकती? वहाँ क्या हर एक गांव में पहुँच सकती है? तो ये सब क्या आपको बता रहा है कि जो Place के बीच में जो गैप है, उन प्लेसेस को भी, उन प्लेसेस का जो डिफरेंस है, उनके बीच का जो गैप है उसको भी ख़त्म कर दिया किसने? Trade ने, Commerce ने। किसके थ्रू? ट्रांसपोर्टेशन, ये सारे के थ्रू।
तो Commerce का ही एक पोर्शन है Trade, तो Trade के थ्रू ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। वहाँ से सामान यहाँ तक ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू आ जाता है। तो आई होप ये चारों कंप्लीट हो गए हैं आपके। K for knowledge, E for exchange, P for person and P for place. अभी टी और आर बचा है। टी फॉर क्या था? Timing. Commerce help in removing the hindrances. Hindrances मतलब क्या होता है? रुकावट, रुकावट ऑफ टाइम। तो टाइम के बीच में जो गैप है उस गैप को ख़त्म करता है। टाइम के बीच में गैप मतलब एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। प्रोडक्शन इस टाइम पर हो रहा है लेकिन कंजम्पशन यहाँ होने वाला है, तो इसके जो गैप है उस गैप को कैसे ख़त्म करें? सामान बनाकर रखे कहाँ? तो वेयर हाउसेस में रख सकते हैं, लेकिन हम आप ये सोचेंगे कि क्यों ना हम उसी टाइम पे ही बना लें जब उसकी नीड है, लेकिन ऐसा ज़रूरी तो नहीं हर सामान उसी वक्त बनाया जाए जब आपकी नीड है, ऐसा तो हो नहीं सकता। जैसे कि एक एग्जाम्पल लेते हैं, वीट हो गया, राइस हो गया, पल्सेस हो गया, ग्रेन्स हो गए, ये सारे जो एग्जाम्पल हैं जो पेरिशेबल गुड्स हैं, ये सारे गुड्स को हम एक कुछ लिमिटेड पीरियड में ही हम बनाते हैं या उसी में ही प्रोडक्शन होता है, उसके बाद प्रोडक्शन बंद हो जाता है क्योंकि क्लाइमेट बेस्ड है। तो इसका हम लोग प्रोडक्शन करने के बाद कंज्यूमर उसका कंज्यूम कब करते हैं? होल ईयर कंजम्पशन करते हैं। लेकिन जो सामान बनाया गया कुछ समय के लिए, क्या उसका कंजम्पशन पॉसिबल नहीं है? पॉसिबल तो होना ही पड़ेगा क्योंकि उसको वहाँ तक पहुँचाना है हमें। लेकिन इस गैप को कैसे कम किया जाए? तो वो वेयर हाउसेस के थ्रू आप इस गैप को ख़त्म कर सकते हैं। वेयर हाउसेस क्या करता है? कोल्ड स्टोरेज में जो पेरिशेबल गुड्स हैं उसको कोल्ड स्टोरेज, जैसे आप लोग सुने होंगे पोटैटो, अनियन, ये सारी जो चीज़ें हैं ये कोल्ड स्टोरेज में रखी जाती ताकि उस गैप को ख़त्म किया जा सके। ठीक है, आई होप ये समझ में आ गया होगा। लास्ट बचा है आपका रिस्क, तो इसको हम लोग पढ़ लेते हैं। इसमें क्या है? Commerce help in removing the hindrances of risk. Risk के रिलेटेड जो भी कमियां हैं, रुकावटें हैं, उस सारी रिस्क के रुकावटों को वो ख़त्म कर देता है। कैसे ख़त्म करता है? चलिए इसको कनेक्ट करते हैं। एक कंज्यूमर है, उसने कंजम्पशन कर लिया, लेकिन उसने बोला मैं आपको बाद में पैसे दूंगा, लेकिन वो फ्रॉड इंसान था, वो बाद में पैसे दिया ही नहीं, पैसे डूब गए, वो हुआ रिस्क। अब इस रिस्क को कैसे कवर किया जाए? तो ये सारे रिस्क को कवर करने के लिए हमारी हेल्प कौन करता है? गेस करिए आप लोग। एक और एग्जाम्पल देते हैं। आप लोगों ने ये सपोज नई नई एक बिजनेस स्टार्ट किया, पूरी शॉप सजा कर रखे हैं, पापा से पैसे लिए हैं और पूरी शॉप सजा लिए, आप सोचे कल से बिजनेस स्टार्ट करेंगे, लेकिन क्या हो गया, आपने सोचा ही और रात में ही भूकंप आ गया, अर्थक्वेक आ गया और पूरा सामान जो आपने पूरा डेकोरेट किया था पूरा वेस्ट हो गया। आपको कुछ याद आ रहा है? कोई मूवी याद आ रही है? मूवी का नाम क्या है बताइए? मूवी का नाम है OMG। याद आया? उसने भी तो सेम यही किए हैं कि उसने सामान लगाया है और दूसरे दिन भूकंप आ जाता है। तो ये सारे जो रिस्क अचानक से हो जाते हैं, सपोज या फिर आपने सामान लगाया, भूकंप छोड़िए, अगर आपने कोई सामान लगाया और उसके बाद शॉर्ट सर्किट हो गया, छोटी सी गलती की वजह से पूरा सामान जल गया, इससे होता क्या है, आपका पूरा सामान जल गया तो आप रिकवर करने को आप दोबारा सोच ही नहीं सकते। अब आप सोचोगे अब मैं बिजनेस कभी नहीं स्टार्ट करूँगा, क्योंकि आपने इतना सारा पैसा लगाया। हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि बिजनेस में ह्यूज अमाउंट ऑफ कैपिटल की ज़रूरत है, लेकिन ये सारी कैपिटल तो आपकी पूरी ख़त्म हो गई, तो अब आप क्या करेंगे, अब आप दोबारा नहीं आएंगे। लेकिन ये जो आपके रिस्क को कवर करने के लिए एक फैसिलिटी कौन प्रोवाइड करा रहा है, इनकी जो रिस्क है उस रिस्क को कवर करता है कौन, इंश्योरेंस। तो I hope अब सब क्लियर हो गया होगा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। केप्ट रिश्ता, ठीक है, इससे क्या हम लोग कनेक्ट करेंगे, K for knowledge, E for exchange, P for two points है, एक तो person and place, T for time और R for risk. I hope अब आप लोग को ये कभी नहीं भूलेंगे। तो चलिए अब ये रहा हमारी आज की क्लास। अगर आपको थोड़ी सी भी क्लास पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम आगे जो आने वाली वीडियोज़ है उसकी नोटिफिकेशन आप तक बहुत जल्दी पहुंच जाए। तो थैंक यू सो मच।